Hey guys, I'm Shuchi and welcome to Indiaglitz Bollywood. Kamal R Khan, जिन्हें KRK भी कहते हैं, कुछ दिनों पहले दो केस में अरेस्ट भी हुए थे, पर फिर भी उन्हें सुर्खियों में बने रहने के लिए कंट्रोवर्शियल ट्वीट करना काफी अच्छा लगता है। इस बार उन्होंने करण जौहर और उनकी फिल्म ब्रह्मास्त्र को निशाना बनाया है और कहा है कि उन्होंने फिल्म ब्रह्मास्त्र को रिव्यू नहीं किया, इसके बावजूद लोग फिल्म को देखने थिएटर्स नहीं पहुंचे। ये फिल्म एक डिजास्टर है। Hope Karan Johar won't blame me for the failure like many other Bollywood people. बता दें कि हाल ही में KRK को कंट्रोवर्शियल ट्वीट और छेड़छाड़ के मामले में गिरफ्तार किया गया था। इसके बाद 8 सितंबर को उन्हें बेल भी मिल गई। खुद को फिल्म क्रिटिक बताने वाले KRK के फिटनेस ट्रेनर ने उन पर छेड़छाड़ का आरोप लगाया था और उन्होंने लेट एक्टर्स ऋषि कपूर और इरफान खान पर भी कंट्रोवर्शियल ट्वीट किया था, जिसके बाद पुलिस ने उन्हें अरेस्ट कर लिया। हालांकि अब वो जेल से बाहर आ गए हैं और उन्होंने इस बात का भी ऐलान कर दिया है कि वो जल्द ही पॉलिटिक्स ज्वाइन कर रहे हैं। उन्होंने अपने एक लेटेस्ट ट्वीट में बताया that he is considering joining a political party soon. उन्होंने आगे लिखा, क्योंकि देश में सुरक्षित रहने के लिए नेता होना जरूरी है, अभिनेता नहीं। हालांकि उन्होंने इस बात का खुलासा नहीं किया कि वो किस पार्टी को ज्वाइन करने वाले हैं। वहीं फिल्म ब्रह्मास्त्र के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की बात करें तो फिल्म ने अब तक 170 करोड़ रुपीस की कमाई की है across all languages in India. वहीं फिल्म ने दुनिया भर में 300 करोड़ रुपए की कमाई की है। Thanks for watching. Please subscribe to our channel if you haven't yet. You can also follow us on Facebook and Instagram.